हेलो नमस्कार दोस्तों एवं साथियों, आप सभी का पीटीएफ परिवार में स्वागत है, बहुत बहुत अभिनंदन है। तो आज अभी आप देख रहे हैं ये जो नया संसद भवन है, हम इसके बारे में कुछ फैक्ट्स पढ़ने वाले हैं, क्योंकि इसके पहले अगर देखें तो बिहार शिक्षक भर्ती में मैंने करवाया था, बहुत पहले करवाया था, वो बिहार शिक्षक भर्ती के व्यू से था, तो वहाँ से भी प्रश्न पूछे गए हैं। ठीक है, तो अभी जो हो रहा है 69 BPSC के लिए ये, ये मतलब समझिए कि आ, मतलब पूर्ण रूप से उस पर है 69 BPSC के लिए। तो आइए हम लोग देखते हैं इसके फैक्ट के बारे में, देखेंगे कहाँ कहाँ से प्रश्न पूछने की संभावना है और उसके उसी के बारे में हम लोग बात करते हैं। तो सबसे पहले देखिए ये संसद भवन है, जो नया संसद भवन, और सबसे बड़ी बात है कि शिक्षक भर्ती में यही सवाल पूछा गया था। अगर देखेंगे तो अभी शिक्षक भर्ती में जो एग्जाम में पूछा गया पूछा गया है कि इसके वास्तुकार कौन है, तो ये गुजरात के रहने वाले हैं जिनका नाम है बिमल हंसमुख पटेल नाम है। ठीक है, इन्हीं के बारे में पूछ दिया था प्रश्न। ठीक है, तो आइए हम लोग शुरुआत करते हैं सेंट्रल विस्टा के सेंटर में क्या क्या। ठीक है, तो कुछ फैक्ट है उस पर हम लोग बात करते हैं। तो देखिए पहला अगर फैक्ट की हम लोग बात करें तो देखिए कहता है यहाँ पे, कहता है कि नई संसद भवन की आधारशिला कब रखी गई, इसे याद रखेंगे, इसको याद रखना है क्योंकि कहीं से भी ये प्रश्न जो है मतलब पूछा जा सकता है। इसके उद्घाटन के बारे में पूछा जा सकता है, इसकी आधारशिला कब रखी गई इसके बारे में पूछा जा सकता है, इसके वास्तुकार कौन है इसके बारे में पूछा जा सकता है, और साथ ही साथ जो पुराने संसद भवन है उसके बारे में भी फैक्ट पूछा जा सकता है। इसलिए यहाँ से आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो चलिए हम लोग करते हैं। तो देखिए सबसे पहली बात यह है, पूछा जा सकता है कि नई संसद भवन का आधारशिला कब रखा गया। तो आधारशिला की बात अगर किया जाए तो आपको फैक्ट याद रखना चाहिए। ठीक है, और ये हो जाता है आपका 10 दिसंबर 2020 को। कब होता है? 10 दिसंबर 2020 को नई संसद भवन का आधारशिला रखा गया। ठीक है, नई संसद भवन का आधारशिला जो रखा गया वो आपको 10 दिसंबर 2020 हो जाता है। ठीक है, चलिए अगला हम लोग देख लेते हैं। ये बहुत महत्वपूर्ण है आपके लिए क्योंकि यहाँ से प्रश्न पूछे ही जाएंगे। <clears throat> देखिए अगला देखते हैं। देखिए कहता है कि नई संसद भवन की आधारशिला कहाँ रखी गई। पूछा जा सकता है कि नई संसद भवन की आधारशिला कहाँ रखी गई, तो ये आपको कहाँ हो जाता है, तो देखिए ये दिल्ली हो जाएगा। ठीक है, अगला सवाल हम लोग देखते हैं। ये देखिए ये इंपॉर्टेंट आपके लिए हो जाएगा। पूछ रहा है कि भारत की नई संसद भवन के लिए आधारशिला किसने रखी। ठीक है, तो आधारशिला किसने रखी पूछा जा सकता है। पांच ऑप्शन दे देंगे, फिर उसमें से पूछा जाएगा, अगर आपको याद रहेगा तो बना पाएंगे। तो पूछा जा रहा है कि भाई भारत की नई संसद भवन का आधारशिला जो है किसने रखी, तो भारत के जो प्रधानमंत्री हैं उन्हीं ने इसका आधारशिला रखा। और कहा जाए कि आधारशिला इन, इन मतलब प्रधानमंत्री रखे और उद्घाटन भी भारत के प्रधानमंत्री ही करते हैं। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। पूछा जा सकता है कि आधारशिला किसने रखी, तो भारत के प्रधानमंत्री हो जाएंगे, ठीक है। अगला सवाल हम लोग देखते हैं। देखिए ये जो हो जाता है आपके लिए, कहता है कि नया संसद भवन मतलब कितने क्षेत्र में फैला हुआ है, ठीक है, कितने क्षेत्र में फैला हुआ है, तो देखा जाए तो 64,500 वर्ग मीटर में फैला हुआ है, ठीक है। कितने क्षेत्र में फैला हुआ है, तो 64,500 वर्ग मीटर में ये फैला हुआ है। चलिए अगला सवाल हम लोग देख लेते हैं। देखिए पूछा जा सकता है आपसे कि जो भारत की जो नई संसद बन, बना है, संसद भवन जो बना है, उसका आकार कैसा है। आकार के बारे में पूछा जा सकता है, क्या होगा, तो त्रिभुजाकार हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाता है, ये भी, भी आपके लिए हो जाएगा। ये क्या हो जाता है, ये पूछा जा सकता है कि बताइए नए संसद भवन का आप डिजाइन देखे होंगे, बिल्कुल त्रिकोणीय है, बिल्कुल त्रिभुजाकार की तरह है, इसलिए आकार के बारे में भी पूछा जा सकता है, ठीक है। तो आकार क्या हो जाता है, त्रिभुजाकार हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए अगला हम लोग देखते हैं। अगला सवाल देखिए, पूछा जा सकता है यहाँ पे कि भारत के नए संसद भवन की लोकसभा सदन में कुल कितने सदस्य के बैठने की व्यवस्था है। अगर पूछा जा सकता है कि अगर नए संसद भवन जो बना है उसमें लोकसभा में अगर बात किया जाए तो वहाँ पे कितने सदस्य हैं जिसको बैठने की सुविधा प्राप्त हो जाएगी, तो कितने हो जाएंगे। अब अब की बात हो जाता है तो 888 सदस्य हो जाएंगे। अब कितना हो जाएंगे, तो लोकसभा सदन में अब 888 सदस्य जो हैं वो बैठ सकते हैं, ठीक है। ये, ये प्रश्न कह रहा है। अगला देखिए 7 नंबर देखिए, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए अगला जो बहुत ही वीवीआई है, बहुत ही वीवीआई है, ये इसे रट लीजिए, ठीक है। अगला ये वीवीआई आपके पास हो जाता है। पूछा जा सकता है यहाँ पे कि नए संसद भवन का उद्घाटन कब किया गया। नए संसद भवन का उद्घाटन कब किया गया, तो कब किया गया, तो 28 मई 2023 को, इसको याद रखिएगा। 28 मई 2023 को इसका उद्घाटन किया गया और उद्घाटन करने वाले कौन थे, तो भारत के प्रधानमंत्री थे, ठीक है। पूछा जा सकता है कि भाई नया संसद भवन जो बना उसका उद्घाटन कब हुआ, तो पूरा डेट याद रखिए, एकदम बढ़िया से डेट याद रखिए, कब, तो 28 मई को हुआ, 28 मई 2023 को हुआ। ये याद रहना चाहिए कि इसका उद्घाटन जो हुआ है 28 मई <coughs> 28 मई 2023 को हुआ है, ठीक है, इसे याद रखेंगे। उसके बाद देखिएगा अगला सवाल है, अगला सवाल यहाँ पे देखिए, कहता है कि नया संसद भवन कितनी मंजिला है। पूछा जा सकता है आपसे कि नया संसद भवन जो है वो कितनी मंजिल बनाई गई है, तो कितनी मंजिल हो जाएगी, तो ये 4 मंजिल हो जाता है, ठीक है। कितनी मंजिल हो जाएगी, तो 4 मंजिल हो जाएगा। इसे भी याद रखेंगे। जो भी फैक्ट है उसको एक बार अच्छा से 2-4 बार पढ़ लीजिएगा, रिवाइज कर लीजिएगा, तो आपका प्रश्न जो है यहीं से टकराएगा। हमारे पास कुछ सेलेक्टेड किया गया है 69 के लिए, अगर आप उस पर अच्छा से फोकस करेंगे तो वहाँ से प्रश्न आपको निश्चित तौर पे मिलेंगे। जैसे मैंने भी टारगेट किया था बिहार शिक्षक के लिए, तो जि-, शिक्षा के लिए अधिकतर प्रश्न देखिएगा वहाँ से, जो मतलब ज़्यादा तो पूछा नहीं गया करंट में, लेकिन जो भी हो मतलब समझिए कि पूरी का पूरा मतलब अगर आपने अच्छा से किया होगा तो वाकई में बनाया होगा आपने। तो फिर से वही हम करा रहे हैं, लेकिन थोड़ा दूसरे तरीके से करा रहे हैं, क्योंकि 69 में कहीं से प्रश्न मतलब पूछा जा सकता है। तो 69 के लिए ध्यान में रख के हम इसको कंप्लीट करा रहे हैं। तो यहाँ से भी प्रश्न अगर बनता है तो आप निश्चित तौर पे बना लीजिएगा। अगला सवाल देखते हैं, कहता है कि नया संसद भवन कितनी मंजिला है, तो 4 मंजिला हो जाता है, इसको याद रखेंगे, 4 मंजिला, ठीक है। अगला हम लोग देखते हैं यहाँ पे, अगला देखिए, अगला सवाल कहता है यहाँ पे, अब कुछ पुरानी जो संसद भवन है उसके बारे में देखते हैं। पुरानी संसद भवन के बारे में इसलिए पूछा जा सकता है कि क्योंकि नई संसद जो भवन है उसका उद्घाटन शिलान्यास कुछ होने के बाद जो पुराने हो जाते हैं उनके बारे में प्रश्न हो सकता है कि बनाया जा सके। यानी कि देखिए, भारत के पुरानी संसद भवन का उद्घाटन पूछा जा सकता है। जैसे अभी नया जो संसद भवन का उद्घाटन है किसके द्वारा किया गया, तो भारत के प्रधानमंत्री के द्वारा किया गया, ठीक है। उसी तरह से पूछा जा सकता है कि पुराने संसद भवन का उद्घाटन किसके द्वारा हुआ, तो पुराना पूछ लेगा और नरेंद्र मोदी का भी अगर नाम दे दे तो पता चला कि आप लोग नरेंद्र मोदी को ही मार दीजिए। तो याद रखिए, पुरानी और नई जो संसद है, संसद भवन है, उस पर ज़रूर क्वेश्चन को दो बार पढ़िएगा तभी बनाइएगा। तो इसका जो उद्घाटन हुआ ये लॉर्ड इरविन करते हैं। कौन करते हैं? लॉर्ड इरविन करते हैं। अगर पुराने संसद भवन की बात कर दिया जाए कि पुराने संसद भवन का उद्घाटन कौन करता है, तो लॉर्ड इरविन हो जाएंगे। जब नया संसद भवन की बात हो जाएगी कि नया संसद भवन का उद्घाटन कौन करता है, तो भारत के प्रधानमंत्री हो जाएंगे, ठीक है। अगला सवाल हम लोग आते हैं, अगला सवाल देखिएगा, कहता है यहाँ पे, ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वाला बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसको आप रट लीजिएगा। इसमें कहता है यहाँ पे कि भारत के नए संसद भवन का निर्माण किस प्रोजेक्ट के तहत किया गया, किस प्रोजेक्ट के तहत किया गया, तो क्या हो जाएगा, ये देखिए सेंट्रल विस्टा के तहत किया गया। कौन सा, इसको याद रखेंगे, ये बहुत ही वीवीआई है। पूछा जा सकता है कि नए संसद भवन का जो निर्माण है किस प्रोजेक्ट के तहत किया गया, तो क्या हो जाता है, तो देखिए ये सेंट्रल विस्टा हो जाएगा। कौन सा हो जाता है, सेंट्रल विस्टा होगा, इसे आप याद रखेंगे, ठीक है। इसका उद्घाटन कब हुआ इसे याद रखेंगे, इसका शिलान्यास कब हुआ इसको याद रखेंगे, इसका उद्घाटन करता कौन है इसे याद करेंगे, इसका वास्तुकार कौन है इसे याद, याद रखेंगे, ठीक है। ये सब बहुत ही वीवीआई है। इसके आकार के बारे में भी पूछा जा सकता है, कितने मंजिला है इसके बारे में पूछा जा सकता है, ठीक है। तो एक बार अच्छा रिवाइज भी आपका हो जा रहा है यहाँ पे। और सबसे इम्पोर्टेंट और भी है यहाँ पे देखिए, कहता है कि भारत के नए संसद भवन की निर्माता कंपनी बताइए भाई, पूछा जा सकता है कि किस कंपनी ने इसका निर्माण किया। तो कंपनी की अगर बात किया जाए तो देखिएगा ये टाटा प्रोजेक्ट लिमिटेड हो जाता है। कौन होता है? तो टाटा प्रोजेक्ट लिमिटेड हो जाएगा। और ये आपसे पूछा जा सकता है और ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा। पूछा जा सकता है कि नया संसद जो भवन बना उस बनाने वाली कंपनी का नाम बताइए, तो क्या हो जाता है? तो ये देखिए टाटा प्रोजेक्ट लिमिटेड हो जाते हैं। कौन सा? टाटा प्रोजेक्ट लिमिटेड हो जाते हैं। ठीक है, चलिए अगला हम लोग देखते हैं यहाँ पे। अगला देखिए, ये ही पूछा हुआ था प्रश्न, यही प्रश्न पूछा हुआ है टीचर में। ठीक है, और मैंने पिछले बार भी इसको करवाया था। तो देखिए ये प्रश्न है, कहते हैं कि भारत की नई संसद भवन का डिजाइन किसने तैयार किया? क्या? तो ये देखिए डिजाइन पूछ रहा है। ठीक है, डिजाइन किसने तैयार किया? तो देखिए इनका नाम है, पूरा नाम हो जाता है बिमल, बिमल हंसमुख पटेल नाम हो जाता है इनका। ठीक है, बिमल हंसमुख पटेल नाम हो जाते हैं। और ये कहाँ के रहने वाले हैं? तो देखिए ये गुजरात के रहने वाले हैं। ठीक है, कहाँ के रहने वाले हैं? तो ये देखिए गुजरात के रहने वाले हैं। ठीक है, और इन्होंने बहुत सारा काम किया है जो सफल काम किया है, सराहनीय है, इसलिए इनको ये प्रोजेक्ट दिया गया और उन्हीं, इन्हीं ने इसका डिजाइन तैयार किया। ठीक है, इसका डिजाइन किसने तैयार किया? तो पूछा गया सवाल है कि भाई नई संसद भवन का डिजाइन किसने बनाया है, डिजाइन किसने तैयार किया? तो बिमल हंसमुख पटेल हो जाएंगे। ठीक है, क्या नाम हो जाता है इनका? बिमल हंसमुख पटेल नाम होता है। और ये प्रश्न पूछा गया अभी हाल ही में शिक्षक भर्ती में पूछा गया सवाल है। अगला सवाल हम लोग देखते हैं यहाँ पे। देखिए पूछता है कि भारत के नए संसद भवन की राज्यसभा, कौन सा राज्यसभा सदन में कुल कितने सदस्य की बैठने की व्यवस्था है? तो लोकसभा में हम लोगों ने देखा कितना, ट्रिपल एट, आठ सौ अठासी। ठीक है, अगर बात कर दें यहाँ पे राज्यसभा सदन में बैठने की व्यवस्था कितने लोगों की है, तो कितना हो जाएगा? तीन सौ चौरासी। इसे याद रखेंगे, कितना? तो तीन सौ चौरासी हो जाता है। यहाँ पे किस सदन की बात होती है? तो यहाँ पे देखिएगा राज्यसभा सदन की बात हो रही है। तो राज्यसभा सदन में सदस्यों की बैठने की जो संख्या है वो तीन सौ चौरासी यहाँ पे हो जाती है। ठीक है, चलिए अगला हम लोग देखते हैं। अगला देखिए यहाँ पे कह रहा है भारत के नई संसद भवन के संयुक्त सत्र में कुल कितनी सदस्य बैठ सकते हैं? जैसे संयुक्त सत्र की बात कर दिया जाए तो लोकसभा और राज्यसभा के दोनों जो सदस्य होते हैं एक साथ बैठते हैं, तो उन दोनों की संख्या कितना हो जाता है? तो बारह सौ चौबीस हो जाएगा। ठीक है, इतने सदस्य यहाँ पे बैठ सकते हैं, वो भी आराम से। कितने सदस्य हो जाते हैं? तो पूछा जा सकता है आपसे संख्या कि संयुक्त मतलब सदनों का मतलब सदस्यों का संख्या बताइए जो जितना बैठने की कैपेसिटी यहाँ पे बनाई गई है, तो कितने हो जाते हैं? तो बारह सौ चौबीस सदस्य हो जाते हैं। बारह सौ चौबीस सदस्य यहाँ बैठ सकते हैं। ठीक है, चलिए अगला हम लोग देखते हैं। अगला देखते हैं, देखिए पंद्रह नंबर सवाल है, कहता है यहाँ पे, यहाँ पे देखिए कहता है कि नई संसद भवन का उद्घाटन भारत की आज़ादी के कितने वर्षों बाद किया गया?
पूछता है कि भारत की आज़ादी के बा-, बाद कि, मतलब कितने वर्षों के बाद भारत के जो नई संसद जो भवन बना उसका मतलब यहाँ पे क्या किया गया, मतलब जो उद्घाटन हुआ कितने वर्षों के बाद हुआ, तो देखिए 75 वर्ष हो जाएंगे। कितने साल हो जाते हैं, तो 75 वर्ष हो जाएंगे। ठीक है, 75 वर्ष हो जाता है। अगला सवाल हम देखेंगे, देखिए ये वाला सवाल हम लोग देखेंगे। कहता है कि भारत के पुराने संसद भवन का डिजाइन किसने तैयार किया था। देखिए पुराने संसद भवन का डिजाइन भी पूछा जा सकता है। इनका नाम है एडविन लुटियंस। क्या नाम होता है? एडविन लुटियंस नाम होता है। पुराने जो, पुराने जो आप देखिए संसद भवन का जो डिजाइनर हैं उनका नाम है, क्या नाम होता है? एडविन लुटियंस नाम होता है। अगर पूछ दिया कि नया संसद भवन का डिजाइन, डिजाइनर जो है, जो डिजाइन तैयार किया उनका नाम क्या है, तब बिमल हंसमुख पटेल हो जाते हैं, जो गुजरात के रहने वाले हैं। ठीक है, और ये अंग्रेजों के समय की बात होता है। जो पुराने संसद भवन का जो निर्माण होता है उसके जो डिजाइन है एडविन लुटियंस हो जाते हैं। ठीक है, एडविन लुटियंस हो जाते हैं। अगला हम लोग देखते हैं। अगला देखिए यहाँ पे कह रहा है प्रश्न कि वर्तमान में लोकसभा में सदस्यों की संख्या कितनी है, तो कितना हो जाएगा? 543 सदस्य हो जाते हैं। अगर वर्तमान में पूछा जाएगा कि लोकसभा में सदस्यों की संख्या कितना, तो 543 हो जाते हैं। ठीक है, अगला सवाल हम देखते हैं। अगला सवाल देखिए कहता है यहाँ पे पूछा जाएगा कि संसद के गठन का प्रावधान किस अनुच्छेद में है। संसद के गठन का प्रावधान किस अनुच्छेद में हो जाता है, तो 79 हो जाएगा। कितने? 79 अनुच्छेद में संसद के गठन का प्रावधान किया गया है, वर्णन किया गया है इस अनुच्छेद में। ठीक है, कौन सा? तो 79 हो जाता है। 79 में संसद के गठन का प्रावधान किया गया है और यह अनुच्छेद कितना में है, तो 79 में है। ठीक है, अगला सवाल हम देखते हैं। देखिए अगला सवाल कहता है यहाँ पे कि भारत के पुराने संसद भवन की नींव कब रखी गई। ठीक है, यहाँ पे प्रश्न पूछा गया है कि भारत के पुराने संसद भवन की नींव कब रखी गई, तो नींव देखिए 1921 में रखा गया। कब रखा गया? 1921 में रखा गया। ठीक है, ये 1921 में रखा गया है और ये पुराने संसद भवन का नींव की बात होता है। अगर नए संसद भवन की नींव की बात कर दिया जाए तो कब हो जाता है? 2020 हो जाता है। और पुराने संसद भवन की नींव की अगर बात कर दिया जाए तो 1921 हो जाएगा। क्या हो जाता है? 1921 हो जाता है। ठीक है, अगला हम लोग देखते हैं। अगला देखिए यहाँ पे कहता है, यहाँ पे प्रश्न है कि भारत की पुराने संसद भवन का उद्घाटन कब किया गया। ठीक है, क्या कहता है? 1921 में इसका नींव डाला गया, 1921 में नींव डाला गया। और कहता है कि पुराने संसद भवन का उद्घाटन कब किया गया, तो ये कहता है कि 18 जनवरी 1927 को हुआ था इसका उद्घाटन। कब हुआ था? तो देखिए ये होता है 18 कौन सा जनवरी 1927 को।
और बात करें हम लोग अगर नए संसद भवन के उद्घाटन की बात हो जाता है तो 28 मई 2023 को हो जाता है, ठीक है। और इसका उद्घाटन करता कौन होते हैं, तो भारत के प्रधानमंत्री हो जाते हैं, ठीक है। और ये देखिए इसका जो पुराना जो संसद भवन है उसका जो उद्घाटन होता है ये देखिए 1927 में होता है। कब? 18 जनवरी को। इसका नींव कब डाला गया, तो 1921 में डाला गया, ठीक है, 1921 में, ठीक है। तो चलिए अगला हम लोग देखते हैं। अगला सवाल देखिए, कहते हैं यहाँ पे, ये आप लोग स्रोत में पढ़े ही होंगे, संसद चल रही है तो सोचिए थोड़ा सा इसमें भी करा दिया जाए। देखिए भारत में संसदीय शासन व्यवस्था किस देश से लिया गया, ठीक है, पूछा जा सकता है कि भारत में संसदीय शासन व्यवस्था किस देश से लिया गया, तो ये देश हो जाता है आपका कौन सा, ब्रिटेन से लिया गया है। संसदीय शासन व्यवस्था जो है हमारे संविधान में इसको लिया गया कहाँ से, तो ब्रिटेन से लिया गया है, ठीक है, इसको ब्रिटेन से लिया गया। अगला सवाल देखिए, कह रहा है यहाँ पे, यहाँ पे कहता है कि भारत के पुराने संसद भवन में कुल कितनी लागत आई थी, ठीक है, क्या कह रहा है, कहता है कि भारत के पुराने संसद भवन में खर्चा मतलब कितना आया था, कितना लागत आया था, तो ये देखिए 83 लाख हो जाते हैं। कितना, 83 लाख हो जाते हैं, 83 लाख हो जाते हैं। यहाँ पे पुराने संसद भवन के निर्माण में कितने खर्चे होते हैं, तो 83 लाख हो जाते हैं। पूछता है कि अस्थायी संसद भारत में कब तक रही, ठीक है, अस्थायी संसद भारत में कब तक रही, तो देखिए ये 1952 हो जाता है। कब तक, 1952 हो जाता है, ठीक है, कब तक रही, तो 1952 हो जाता है। तो यहाँ तक मेरा ये सेशन जो है ये समाप्त होता है। ये जो मतलब सेशन है आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ से प्रश्न पूछने की संभावना है और पूछा भी गया है, ठीक है। तो इसी तरीके से हम आपको जितने भी इम्पोर्टेंट है, जो इम्पोर्टेंट टॉपिक बनते हैं, जो बहुत इंपॉर्टेंट है, हमारे पास सारा सेलेक्ट, सिलेक्शन किया गया है। मतलब समझिए कि 10 मिनट 15 मिनट को लेकर के हम फटाफट आपके सामने वो सारा का सारा करा देंगे ताकि आपको एग्ज़ाम में इसका मदद मिल सके, ठीक है। तो चलिए हमारा सेशन आपको पसंद आता है तो आप इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ढेर सारा शेयर करें, ठीक है। और आप लोग एकदम रिवाइज करते चलिए, बहुत अच्छा से रिवाइज करिए। कमेंट्स में भी आप लोग दीजिए कि क्या आपको चाहिए, क्या मतलब अभी कमी रह गई है, ठीक है, हम पूरा करने की कोशिश करेंगे। चलिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you, thank you very much.